वेल्कम बैक टू माय वाइटी चनल अगेन वेड़ेटे के लिए जिसे लांच होए काफी वक्त हो चुका है अभी यहाँ पे इस चिपसेट को मिला करके अब मेड़ेटे के पास में 6 गेमिंग अब आप यहाँ पे आप यहाँ पे नमबरिंग को देखेंगे न तो यहाँ पे अगर बात करते हैं जी इन इस से कम जोर है तो इसे में क्या हो रहा है मिरेटेखिलियो जी अपने ही प्राइस रेंज वाले सेम गेमिंग एससी को टार्गेट कर रहा है जो कि है कॉल्ग पतरों से स्नेप ड्रगन सेवन ट्वेंटी जी यहां पर देखना यह यह दोनों की चिपसेट की कंपरिजन करके देखेंगे हम लोग की इन दोनों ही चिपसेट में से कौन सा चिपसेट प्रसेस की बात करते हैं यहां पर हिलियो जी फाइटी फट्वेल एनम फी नेटी टी एसम सी प्रसेस पर बना है विच इस समवाट डिसपोइंटिंग एक गेमिंग चिपसेट होने के बाद भी हिलियो जी सेवन टी में भी यही सेम प्रसेस देखने को मिलेगा आपको इसने स्नेट ड्रगन 710 और स्नेट ड्रगन 712 के कम परिजन में यह जीपसेट 10NM LPP पर बने हुए थे हैं तो काफी बड़ा डिफरेंस देखने को मिल रहा है फैबरिकेसन प्रसेस में फैबरिकेसन प्रसेस काफी इंपोर्टिन एक्स्पेक्ट बोला जा सकता है एनरजी एफिश जाता है similar to G70 and G80 यहाँ पे आपको दो कोल्टेक्स A75 हाई परफार्मेंस स्कोर मिलते जो कि आपको 2.0 GHz की क्लॉक स्पीड दे रहे मिनवाल 6 कोल्टेक्स A55 पावर एफिशेंट स्कोर मिल जाते जो कि आपको 1.8 GHz की क्लॉक स्पीड दे रहे मिनवाल 720G में आपको 8 टूट गिगाहट की क्लॉक स्पीड दे रहे मिनवाल जाते इस विकन शीडाइक्स प्रिक्स प्रिक्स प्रफार्मेंस स्कोर आप स्नेभास द्रेक्स 720G इस थी हंड्रेट मेंगाहट हाई दें जी एक्टीफाइड यहाँ पे पर चोर्स भी आपको डिफरेंट मिल रहे ना इसनेग Snapdragon 720G में Kotex A76 है, जबकि Helio G85 में Kotex A75 मिल रहा है, Snapdragon 720G leads the way, GPU की बात कर ले तो G85 में आपको मिल रहा है ARM Mali-G52-2E-MC2 GPU, जो की यहां पर 1 GHz ओवर्क्लॉग है, इसका पुराना वर्जन, I mean G80 में आपको 0.95 GHz वाला GPU मिल रहा था, तो यह थोड़ा सा पाउरफूल सा लग रहा है आपने पिछले वाले SOC से, 60 Hz डिस्पले का सपोर्ट मिल रहा है, आपको य Snapdragon 720G में HDR10 का सपोर्ट है, और Elite Gaming जैसे फीचर्स मिल रहा है आपको आपके गेमिंग को बेटर बनाने के लिए, Honestly, ARM Mali-G52 is good as a budget-friendly mid-performance GPU, however, it's outdated and underpowered even at 1 GHz frequency, Helio G90 और Helio G90T की बात अलग है, क्योंकि वहाँ पर आपको 10 score वाला GPU मिल रहा है, Mali-G76 मिल रहा है आपको वहाँ पर जो की Snapdragon 720G को सायद बीट कर पाए, लेकिन जहां Mali-G52 और Entreno 618 की बात है, तो N2-2 GPU section में इन दोनों की बीच का डिफरेंस 50,000 से लेकर के 70,000 तक है, जो की काफी ज़्यादा है, यहाँ पर वीनर 720G ही है, connectivity की बात करते हैं, मिरेटे खिलिए G85 में आपको 4G LTE model दिया गया है, जो कि आपको 300 Mbps की downloading speed दे रहा है, और 150 Mbps की upload speed दे रहा है, Snapdragon 720G की connectivity यहाँ पर थोड़ी सी better मिल रही है, यहाँ पर आपको X15 LTE model मिल रहा है, जो कि आपको 800 Mbps की downloading speed दे रहा है, और 1500 Mbps की upload speed दे रहा है, दूसरी चीज़ यहाँ पर आपको Naviq वाला feature देखने को मिल रहा है, जो ESRO का Naviq feature है, वो आपको यहाँ पर मिल रहा है, so because a better model Naviq for satellite position, Snapdragon 720G is simply the best SOC when it comes to connectivity, especially जब आपको यहाँ पर 5G networking नहीं चाहिए, camera और ISP की बात करते है, मिरेटें खिलियो G85 में आपको 48MP का single camera का support मिलता है, और 16MP प्लस 16MP का dual camera का support मिल जाता है, Snapdragon 720G में Qualcomm पर तरफ से Spectra 350L मिल रहा है, जोकि यहाँ पर dual 14-bit ISP है, यहाँ पर 192MP तक का single camera support मिल रहा है, और 16MP प्लस 16MP का dual camera support मिल रहा है 30fps पे, as you can see that Snapdragon 720G का camera support वे बैटर है Helio G85 से, क्योंकि 192MP तक का single camera support है, जोकि एक mid-end SOC के लिए काफी चौकानी वाली बात है, RAM support की बात कर रही है, यहाँ पर Mediatek Helio G85 में आपको LPDDR4X से support मिल ता, साथ में UFS 2.1 का storage मिल जाता है, साथ में यहाँ पर memory frequency आपको 1733MHz की मिल रही है, Snapdragon 720G में भी आपको LPDDR4X से support मिल ता, साथ में UFS 2.1 का storage मिल जाता है, लिकिन यहाँ पर memory frequency आपको थोड़ी जादा मिल रही है, 2300 MHz की मिल रही है डिस्प्ले की बात कर रहे है तो यहाँ पे Helio G85 में आपको Full HD Plus डिस्प्ले का सपोर्ट 60 Hz पर मिल रहा है और यहाँ पे Snapdragon 720G में Full HD Plus डिस्प्ले का सपोर्ट मिलता है Finally N22 Benchmark की बात कर लेते हैं Mirateak Helio G85 का स्कोर रहे 2,6,000 जबकि Snapdragon 720G का स्कोर रहे 2,76,500 तो यहाँ पे आप जैसे की देखी पा रहे होंगे Snapdragon 720G बेटर स्कोर कर रहा है Conclusion पहले ते दोनों ही SOC में से किसी एक SOC को बेटर बताने से पहले मैं आपको एक बात बता दूँ कि यहाँ पे किसी GPU, CPU, AI, Camera और दूसरे जो एकस्पेक्ट से उस पे यहाँ पे Snapdragon 720G खरा उतरता है तो अगर आपको बजट की टेंशन बिल्कुल भी नहीं है तो यहाँ पे Redmi Note 9 Pro आपके लिए बेटर आप्शन हो सकता है जो कि Snapdragon 720G के साफ महर है और एक better gaming performance भी प्रोवाइट करेगा आपको लेकिन अगर आपको Helio G85 और Helio G80 में से किसी एक को चूज करना है तो यहाँ पे आपको Mediatic Helio G80 चूज करना जीए कि Mediatic Helio G85 में अपगेट के नाम पे कुछ भी नहीं दिया है सिर्फ नाम का चेंज है और Overclocked GPU जैसी की मैंने आपको पहली वीडियो में भी बताया है तो दोस्तो इस comparison का तो winner हो चुका है Snapdragon 720G आपकी क्या रहा है comment box पर comment करके मुझे जरूर बताएगा कि आपको कौन सा chipset इन दोनों में से better लग रहा है इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आयोगे तो वीडियो को like कर देजिए share कर देजी और चैनल को subscribe नहीं के तो subscribe करके रख देजी कोई कि इस तरीके के daily take वीडियो सा आपको इस चैनल पर देखने को मिलने वाले फिलाल मिलेंगे अपने अगले take वीडियो में त तो कलिबाई